रे ग म प म ध नि ध प म प रे नि ध प म ग रे सा नि सा।
आप सभी को राम राम। भारतीय और सनातनी लोगों में एक अजीब सा फिनोमिना होता है, उनको अपने भारतीय और सनातनी होने पर गर्व ही नहीं होता है, जबकि ऐसे लाखों लोग हैं जिन्होंने अपनी जान गंवाई ताकि हम जैसे लोगों को अपने भारतीय और सनातनी होने पर गर्व हो। उनमें से एक थे नेताजी सुभाष चंद्र बोस। लेकिन FactsofIndia के इस एपिसोड में हम उनकी बात तो करेंगे, पर इस गर्व को आगे बढ़ाने के लिए आपको भी शेयरिंग करनी होगी, चाहे आप विदेश में हो चाहे आप देश में हो। ऐसे फैक्ट्स को जब आप आगे लेकर आएंगे तभी हम गर्व कर पाएंगे। तो मैं स्वागत करती हूँ गुरुजी का। राम राम गुरुजी।
राम राम आपको और यंग मूव्स मीडिया की पूरी टीम को, यूथ अवेकनिंग मिशन की पूरी टीम को बहुत सारी बधाइयाँ, साधुवाद कि वो इतना अच्छा कार्यक्रम लेके आए।
धन्यवाद गुरुजी। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि नेताजी के व्यक्तित्व में ऐसी कौन सी खास बात थी जो हमें नहीं मालूम?
बहुत अच्छा प्रश्न है। सामान्यतः हम नेताजी को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ लीडर मानते हैं, मिलिट्री लीडर मानते हैं। हम सब लोगों को ये पता है वो आईसीएस अधिकारी थे, हम सब लोगों को पता है वो चेयरमैन रहे हैं, वो हम सबको ये पता है वो कांग्रेस को हेड भी कर रहे थे, दो बार इलेक्शन उन्होंने जीते हैं, हिटलर से उनकी जो भेंट हुई है वो सब उनको मालूम, हम लोगों को मालूम है। लेकिन एक बहुत खास बात मैं आपको बताता हूँ जो लोगों तक पता नहीं क्यों पहुंची नहीं या कहीं छुपा तो नहीं ली गई, पता नहीं। लेकिन वो खास बात यह है कि जब नेताजी सत्रह वर्ष के थे तो बहुत व्याकुल थे, वो देश के लिए कुछ बहुत बड़ा करना चाहते थे और वो बहुत व्याकुल थे और उस व्याकुलता में वो इधर उधर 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 भटक रहे थे। एक दिन अपने एक मित्र के पास जाते हैं और उसके पास रखी हुई बुक्स पढ़ने लगते हैं, क्योंकि उनको पढ़ने का बहुत शौक था। आपको अगर लीडर बनना है तो आपको भी पढ़ना पड़ेगा। पढ़ते पढ़ते उनके हाथ में रीबिल्ड इंडिया लगी एक किताब। पता है किसके भाषण थे, किसकी लिखी हुई थी? स्वामी विवेकानंद जी की। उन्होंने इस पुस्तक को पढ़ना शुरू किया और उसके बाद एक एक करके एक एक करके वो स्वामी जी की जितनी भी पुस्तकें अवेलेबल थी उन सबको पढ़ते चले गए, पढ़ते चले गए, पढ़ते चले गए और अध्यात्म के शिखर पर पहुंच गए। वो भी कैसे? जापान में, जर्मनी में जब बम बरस रहे होते हैं वो वहां पर ध्यान कर रहे होते हैं और उनका ध्यान नहीं टूटता। पनडुब्बी के अंदर बैठे हुए हैं, बॉम्बार्डमेंट हो रहा है, लेकिन उनका ध्यान नहीं टूटता। सिंगापुर में भी रात में बिल्कुल एक आध्यात्मिक, एक साधु की वेशभूषा में आर के मिशन जाते थे वहां पर और पर, और ध्यान करते थे।
स्वामी जी के चित्र के सामने। जब उन्हें देश छोड़कर जाना था तो उनकी एक जिद हो गई, और जिद ये हो गई कि जब तक दक्षिणेश्वर की मां काली के चरणों का रखा हुआ पुष्प मुझे नहीं मिलेगा तब तक मैं नहीं जाऊंगा। और वह गुड़हल का पुष्प लेकर ही गए। सोचिए, पूरी पुलिस उनके पीछे पड़ी हुई थी, वह कितने खतरे में घिरे हुए थे, बावजूद उसके वह पुष्प लिए बिना नहीं गए। और जीवन पर्यंत गीता और स्वामी जी का सारा लिटरेचर, स्वामी विवेकानंद जी का सारा लिटरेचर हमेशा उनके साथ रहता था। जीवन पर्यंत जब तक वो जीवित रहे तब तक ये लिटरेचर उनके साथ रहा। ये बात बहुत थोड़े से लोगों को शायद मालूम होगी जो मैंने आपको बताई कि वह अध्यात्म के शिखर पर थे। और हमेशा याद रखिएगा युवाओं, अगर आपको सही तो मायने में नेतृत्व करना है, सही मायने में, तो अध्ययनशीलता, वीरता और अध्यात्म, यह तीन चीजें आपके साथ रहनी चाहिए, अन्यथा आप उतने बड़े नेता नहीं बन सकते।
आप सब ये जानना चाहते होंगे ना कि 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे में पैदा हुए नेताजी का जय हिंद से क्या लेना देना है। चलिए पूछते हैं।
बहुत अच्छा प्रश्न है ये। 1933 की बात है। चेम्बक रमण पिल्लई नाम के एक व्यक्ति उनसे वियना में मिले और इन्होंने उनसे जब अभिवादन किया, आपस में इनकी हेलो जैसे था, ये जब एक्सचेंज हुआ तो उन्होंने जय हिंद कह के इनका अभिवादन किया, जय हिंद। बस ये बात इनको जच गई। उन्होंने कहा ये चीज बहुत अच्छी है। उसके बाद एक व्यक्ति थे जिन्होंने सब कुछ छोड़ छाड़ के इनके साथ इनके सेक्रेटरी के रूप में ज्वाइन किया, और वो व्यक्ति हैं आबिद हुसैन। आबिद हुसैन जी को ये चीज़ अच्छी नहीं लगती थी कि लोग रिलीजियस सैल्यूटेशंस करते थे, तो उन्होंने सुभाष बाबू से कहा कि एक नारा ही रखिए और वही आज़ाद हिंद फौज का नारा होगा। तो उनके कहने पर उन्होंने जय हिंद को आज़ाद हिंद फौज का अभिवादन भी मान लिया और नारे की तरह भी स्वीकार कर लिया। ये है 1933 में जय हिंद की गाथा। तब से आज तक फौज में भी राम राम भी होती है जैसे हम लोग करते हैं, और जय हिंद भी होता है। पुलिस में भी देखिए जय हिंद होता है, और करोड़ों लोग नित्य प्रतिदिन जय हिंद बोलते हैं। 1933 से शुरू हुआ। इसमें एक बहुत बड़ी बढ़िया कहानी मैं आपको सुनाता हूं, बड़ी इंस्पिरेशनल स्टोरी है। देवघर एक जगह है बिहार में, सब लोग जानते हैं। वहां गौरी शंकर नेवर जी रहते थे।
आज भी उनका परिवार वहां रहता है। उन्होंने 1933 में स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ किया अपने तरीके से। कैसे? साबुन बना के, और उस साबुन की ब्रांड थी जय हिंद साबुन। 1933 से शुरू हुआ ये। अब जय हिंद साबुन का काम क्या था? वो इस साबुन को लोगों में बेचते थे, बांटते थे। तो ये जो नारा था सुभाष बाबू का, ये पहुंच जाता था। इंस्पिरेशन मिलती थी लोगों को। लोग उनकी दुकान पर आते थे, कहते थे जय हिंद, वो तुरंत जय हिंद। तो हजारों लोगों में रोजाना जय हिंद होती थी। अंग्रेजों को ये चाल पता चल गई नेवर जी की। अब क्या हुआ, अंग्रेजों ने उस वक्त एक पॉलिसी बनाई थी कि वो सब्सिडी देते थे लोगों को। तो अंग्रेजों ने इस नारे को अंग्रेजियत के या अंग्रेजों के विरुद्ध मांग लिया, मान लिया था। तो उन्होंने क्या किया कि इस साबुन पर सब्सिडी देना बंद कर दिया। ये बड़े क्राइसिस में आ गए। लेकिन चूंकि ये साबुन लोगों में बहुत प्रिय, लोकप्रिय हो गया था और आज भी है, लोग इसे खरीदते रहे और ये साबुन चलता रहा। तो देखिए, हमारा जो राष्ट्रीय आंदोलन, आज तो हम खुले जगत में सांस ले रहे हैं ना, तो उसकी कीमत नहीं समझते, लेकिन ऐसी छोटी-छोटी करोड़ों कहानियां हैं जहां लोगों ने अपने अपने स्तर पर वीरता दिखाई और भारत को उसका स्वाभिमान, उसका गर्व और उसकी स्वाधीनता लौटाने की कोशिश की।
गुरुजी, क्या गांधी जी नेताजी को इतना भी पसंद नहीं करते थे कि सीतारमैया जी की हार को उन्होंने अपनी हार कहा और फिर नेताजी ने कहा कि मैं पद छोड़ देता हूँ?
देखिए, कई बार ऐसा होता है, इतिहास जब हम लिखते हैं तो उसमें एक पूर्वाग्रह आ जाता है, आ जाता है, ये बहुत नेचुरल है। लेकिन युवाओं को सही इतिहास पता होना चाहिए। जितना भी रिवील है, भारत का ज़्यादातर इतिहास छुपा दिया गया है, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। और हम लोग मिलके उसके पन्ने उघाड़ेंगे, उन किताबों को ढूंढेंगे, खोलेंगे आपके सामने वो रहस्य FactsofIndia में। देखिए, गांधी जी ने क्या कहा था और उन्होंने इसका एक्सप्लेनेशन दिया था। उन्होंने ये कहा था कि चूंकि मैंने कहा था सीतारमैया से कि तुम खड़े हो इलेक्शन में, जबकि वो खड़ा होना नहीं चाहते थे, इसीलिए जब वो हार गए तो मैंने उसकी जिम्मेदारी ली, मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि ये हार मेरी हार है। मैंने इस सेंस में कहा था, ये गांधी जी ने उसे एक्सप्लेन किया है। एक बात। दूसरी चीज, हम लोगों को ये लगता है कि दोनों के बीच में बहुत जबरदस्त मनभेद था। याद रखिए, मतभेद थे क्योंकि गांधी जी का रास्ता अलग था, सुभाष बाबू का रास्ता अलग था।
तो मतभेद थे, मनभेद नहीं थे। ग्यारह बार सुभाष बाबू जेल गए हैं, ग्यारह बार, और इतना टॉर्चर उन्होंने सहा है कि उनकी तबीयत खराब हो गई। और गांधी जी ने हर बार उनकी मदद की है। और मैं डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस के बेस पे बात कर रहा हूं, ऐसे ही नहीं। तो आपको यह जरूर याद रखना चाहिए कि 2 अक्टूबर 1943 को, सेकेंड अक्टूबर 1943 को जब बैंकॉक में रेडियो से वह बोल रहे हैं तो उन्होंने आज़ाद हिंद फौज की पहली ब्रिगेड का नाम महात्मा गांधी के ऊपर रखा। और साथ साथ यह भी नहीं भूलना चाहिए कि राष्ट्रपिता, आज बहुत सारे लोग उनके राष्ट्रपिता के नाम को लेकर बड़ी बड़े कटाक्ष समाज में फैलाते हैं, लेकिन उनको यह नहीं पता कि ये नाम तो स्वयं सुभाष बाबू ने उन्हें दिया था। बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे कि वो राष्ट्रपिता कहाँ से हुए, ये तो सुभाष बाबू बताएंगे, क्योंकि ये नाम सुभाष बाबू ने उन्हें दिया था। तो मैं पुनः कहता हूं कि दोनों के बीच में मतभेद थे, क्योंकि उन दोनों की स्ट्रेटजीज अलग-अलग थी, लेकिन मनभेद नहीं था। एक चीज और मैं आपको कहना चाहता हूं कि जब लोगों तक यह खबर पहुंची जो गलत थी कि सुभाष बाबू अब नहीं रहे, प्लेन क्रैश में वह चल बसे हैं, तो उनका क्रियाक्रम गांधी जी ने नहीं होने दिया। मैं इसको इस प्रकार से देखता हूं, मैं अब मुझसे असहमत हो सकते हैं, लेकिन मैं इसको इस प्रकार से देखता हूं कि शायद गांधी जी को यह पता था, इसलिए उन्होंने वह क्रियाक्रम नहीं होने दिया। तो बहुत सारी चीजें होती हैं इतिहास में जो कहीं गर्त में चली जाती हैं या धूल में दबा दी जाती हैं जानबूझकर। तो मैं पुनः कह रहा हूं, दोनों के बीच में मतभेद है स्ट्रेटेजीज को लेकर, how to fight for India's freedom, इसको लेकर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, लेकिन मनभेद नहीं है। दोनों एक दूसरे की बहुत इज्जत भी करते हैं, बहुत प्यार भी करते हैं। यंग इंडिया में गांधी जी ने सुभाष बाबू के लिए बार-बार प्रशंसा में बहुत कुछ लिखा भी है।
आपने एक बहुत इंटरेस्टिंग बात की कि नेताजी का क्रियाक्रम गांधी जी ने नहीं होने दिया, तो उनकी डेथ का रहस्य क्या है? क्या वो 1965 में थे या नहीं?
थे।
ये बहुत बड़ा झूठ है, इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है कि 18 अगस्त 1945 को बाबू सुभाष चंद्र जी की मृत्यु हो गई थी एक प्लेन क्रैश में। ये हुआ ही नहीं था। क्यों नहीं हुआ था? क्योंकि प्लेन उड़ा ही नहीं था, कोई रिकॉर्ड नहीं है प्लेन उड़ने का। और उसके बाद भी आप देखिए कि जो रिपोर्ट्स आई भी हैं इधर उधर की, कोई कहता है 150 फीट पे उड़ रहा था, कोई कहता है 150 मीटर पे उड़ रहा था, कोई कहता है 1500 मीटर पे उड़ रहा था। यानी कहीं कोई इसको लेकर यूनानिमिटी है ही नहीं। और सबसे बड़ी बात, कोई भी एयरपोर्ट पे ऐसा रिकॉर्ड ही नहीं है। ये एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है जिसकी चर्चा हम लोग करेंगे फिर कभी। अब एक डेथ सर्टिफिकेट की बात की जाती है, इसमें मैं दो लोगों को साधुवाद देना चाहूंगा, चंद्रचूड़ जी को और अनुज धर जी को। उन्होंने इस पर बड़ी जबरदस्त रिसर्च की है। एक डेथ सर्टिफिकेट प्रस्तुत किया जाता है कि ये उनका डेथ सर्टिफिकेट है। रिम्पोक में, जो जापान में एक मंदिर है, वहां एक कलश के अंदर उनकी अस्थियां रखी हैं, ये दो बातें कही जाती हैं। जब इस पर कमेटी बैठी, हमारा कमीशन बैठा, और उस कमीशन ने जब जांच पड़ताल की तो पता चला वो डेथ सर्टिफिकेट और उस कलश के अंदर रखी हुई अस्थियां दोनों किसी जापानी सैनिक की हैं। अब इतना बड़ा झूठ क्यों फैलाया गया, इसकी पड़ताल अभी होनी बाकी है। एक महत्वपूर्ण स्टेटमेंट मैं आपको सत्यनारायण सिन्हा जी का बताना चाहूंगा, जो नेहरू जी के पीएस थे। खोसला कमीशन के सामने इन्होंने गवाही में कहा था कि केजीबी के कुछ लोगों ने बताया कि वो वहां से मंचूरिया होते हुए बैरक नंबर 45 साइबेरिया में शिफ्ट हो गए थे, क्योंकि जापान हार गया था और उस वक्त इन पर यह खतरा मंडरा रहा था, मतलब नेताजी पर, कि कहीं ऐसा ना हो कि अंग्रेज, चूंकि अंग्रेज उन्हें प्रिजनर ऑफ वॉर मानते थे, अंग्रेज उन्हें क्रिमिनल, वॉर क्रिमिनल मानते थे, तो कहीं ऐसा ना हो कि आ, अंग्रेज उनके साथ अत्याचार करें, इसलिए वो वहाँ सेफ जोन में जाकर रहने लगे। 66 में उनको देखा गया है और उसके बाद सडनली एक बड़ी घटना होती है। ये पता चलता है कि एक गुमनामी बाबा, जिन्हें भगवान भी कहते हैं, उनके अनेक नाम हैं, उनका इंतकाल हो गया, उनकी डेथ हो गई राम भवन फैजाबाद में।
उसमें चीज पता चली कि उनके यहाँ बहुत बड़े-बड़े लोग आते जाते थे। सुभाष बाबू दुर्गा पूजा बड़ी धूमधाम से मनाते थे और वहां भी जब वो गुमनामी बाबा के रूप में रह रहे थे उस वक्त में भी वह दुर्गा पूजा मनाते थे। वर्ष में एक बार वहां ये कार्यक्रम अवश्य होता था और इसमें उनके घर के लोग आते थे। अब जरा सोच के देखिए, एक और एविडेंस देता हूं। एक बक्सा खुलता है 26 नंबर का। इस बक्से में एक जर्मन की दूरबीन निकलती है, आज़ाद हिंद फौज की फाइल्स निकलती हैं, टाइपराइटर निकलता है। सुभाष बाबू क्रॉकरी वगैरह के बड़े शौकीन थे, तो कुछ क्रॉकरीज उसमें से निकलती हैं और कुछ ऐसे फोटोज निकलते हैं जो किसी और के फोटो कोई क्यों रखेगा, जैसे उनके माता पिता, बहन भाई के फोटोज, फैमिली फोटोग्राफ्स, ये सब उसमें निकलते हैं। मैं तो मानता हूं कि गुमनामी बाबा और कोई नहीं, सुभाष बाबू ही थे, सिद्ध पुरुष थे। और इतने वर्ष वो वहां रहे, उन्हें किसी ने देखा नहीं, क्योंकि वो सिद्ध पुरुष थे। सारा दिन ध्यान साधना करते थे या लिखते पढ़ते होंगे, और वह कमरे में रहते थे। उस कमरे से बाहर वाले कमरे के बीच में पर्दा पड़ा रहता था। जो कोई भी वहां पर आता था वो बाहर बैठता था और उस पर्दे के पीछे से वो उससे बात करते थे। इसीलिए किसी ने उनका चेहरा नहीं देखा। लेकिन अगर आप उनका चेहरा देखेंगे तो समझ जाएंगे कि ये चेहरा और किसी का नहीं, सुभाष बाबू का है। हालांकि कुछ लोगों ने ये भी उड़ाने की कोशिश की कि ये और कोई नहीं, नेपाल का क्रिमिनल है। लेकिन अब ये सोचने की बात है कि एक क्रिमिनल वो सुभाष बाबू की आजाद हिंद फौज की फाइल्स क्यों पढ़ेगा? एक क्रिमिनल के पास सुभाष बाबू का परिवार क्यों आएगा? वो बंगाली में बात करते हैं और उनके पास इस देश की नामचीन हस्तियां पहुंच रही हैं, जो ऊंचे पदों पर प्रतिष्ठित लोग हैं, मैं अभी नाम लेना नहीं चाह रहा, वो उनके पास पहुंच रहे हैं। तो फिर लगभग 85 में उन्होंने ये देह त्यागी। बड़े सिद्ध पुरुष हैं, वह दुनिया के सर्वश्रेष्ठ नेताओं में से एक हैं। और 23 जनवरी को हम सब लोगों को और कुछ भी ना करें, प्रणाम जरूर करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने इतना कठिन समय जो गुजारा, अपना स्वास्थ्य खराब कर लिया, हाँ, आईसीएस वो छोड़ दिया देश सेवा के लिए। फौज में जाना चाहते थे लेकिन विद्रोही स्वभाव के होने की वजह से फौज में जा नहीं पाए। जिंदगी का कोई सुख उन्होंने नहीं, नहीं देखा। अब जरा सोच के देखिए उस दौर में कहाँ कार से निकले, फिर ट्रेन में बैठे अफगानिस्तान, वहां से पैदल पैदल रूस, इधर दूतावास से उधर दूतावास भटकते रहे, वहां से ऑस्ट्रिया गए, वहां विवाह किया, बेटी हुई जिसका चेहरा नहीं देखा, और उसके बाद हिटलर ने उन्हें पनडुब्बी से, कितना खतरा, कितना खतरा, बॉम्बार्डमेंट्स हो रहे, सिंगापुर भेज दिया। इतनी कठिन जिंदगी। उसके बाद साइबेरिया, अपना वतन छोड़कर रहना, कितनी कठिन जिंदगी उन्होंने जी। इसलिए एक जय हिंद तो उनके नाम का बनता ही है।
सवाल कितने थे और जवाब कितने अच्छे मिले। क्रांतिकारी होते हुए भी आध्यात्मिक। मतभेद था लेकिन मन भेद नहीं था। पूरा जीवन देश के लिए लगा दिया। आईसीएस की नौकरी छोड़ दी, त्याग किया। ऐसे थे हमारे नेताजी। उनकी जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ देश था। उस देश के फैक्ट्स हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं FactsofIndia में। गुरुजी आपके सामने लेकर आ रहे हैं FactsofIndia में। तो कमेंट कीजिएगा, बताइएगा कि आपको शो कैसा लगा और अच्छे से शेयर कीजिएगा, क्योंकि जब तक जानेंगे नहीं तब तक गर्व कैसे करेंगे। इसी बात पे राम राम, नमस्कार, भारत माता की जय।
जय।
रे ग म प म ध नि ध प म प रे नि ध प म ग रे सा नि सा।